पाठ साथ बर्गत का व्रिक्ष बर्गत का व्रिक्ष बहुत बड़ा होता है पर उसके फल बहुत छोटे होते हैं जब एक लड़के ने बर्गत का तिरसकार किया तो उसने अपने बारे में बहुत कुछ बता डाला आप पढ़कर देखें पेड की कहानी उसी की जबानी पाठ साथ बर्गत का व्रिक्ष बर्गत का व्रिक्ष बहुत बड़ा होता है पर उसके फल बहुत छोटे होते हैं जब एक लड़के ने बर्गत का तिरस्कार किया, तो उसने अपने बारे में बहुत कुछ बता डाला। आप पढ़कर देखें, पेड की कहानी उसी की जबानी। पाट साथ बर्गत का व्रिक्ष। बर्गत का व्रिक्ष। बहुत बड़ा होता है, पर उसके फल बहुत छोटे होते हैं। जब एक लड़के ने बर्गत का तिरस्कार किया, तो उसने अपने बारे में बहुत कुछ बता डाला। आप पढ़कर देखें, पेड की कहानी उसी की जबानी। बहुत समय पहले की बात है, धर्ती पर चारों ओर पेड पोधों के जुर्मुट वन पशुपक्षी थे। मानव नाम का प्राणी भी था, हाँ एक विचित्र बात थी। उस समय सभी प्राणी, यहां तक की पेड पोधे, पशुपक्षी सब एक दूसरे की भाशा समझते थे। परस पर बात चीत भी करते थे। एक छोटे से गाव के बाहर हरे भरे मैदान थे। बरगत का एक विच्ष था, बहुत विशाल। उसका लंबा मोटा तना था। उसके पत्ते घने थे। शाखाएं चारों और फैली थी। उसकी शाखाओं से दाड़ी निकल कर धरती तका रही थी। लगता था कि वह विच्ष वहां बहुत वर्षों से खड़ा था। मैदान में कुछ गडरिये अपनी भेड बक्रियां चराने आते थे। उन में से एक लड़का अपनी बक्रियों के साथ आया करता था। गर्मी के दिन थे। बक्रियों के साथ इधर उधर घूनते वह गडर या लड़का ठक कर पस्थ हो गया था। कुछ देर आराम करने के लिए वह बर्गत के उसे व्रिक्ष के नीचे आ बैठा। बर्गत के नीचे छाया थी। हवा भी शीतल थी। हवा के हलके हलके जोके लड़के को थपथपाने लगे। पेड के तने से लगा लड़का वही लेट गया। तभी उसकी द्रिष्टी पेड पर लगे छोटे छोटे फूलो और फलो पर गई। लड़के के पास पहले एक ही बकरी थी। पर धीरे धीरे उसने अपनी होश्यारी से अपने जुंड को काफी बड़ा कर लिया था। वह अपने आपको कुछ समझने लगा था। बर्गत के फूल और फलों को देख वह तिरसकार की हसी हसा। वहरे विशाल पेड बस खुद ही बड़े हुए। अपने फूलों और फलों को तो देखो। अपनी लटकती दाड़ी को तो देखो। बर्गत ने सब सुना परन्तु बूला कुछ नहीं। तभी हवा चलने लगी। पत्तों से सर्र की हलकी ध्वनी निकली। जैसे वे कोई लूरी गा रहे हुँ। लड़के की शीकर ही आँख लग गई। तभी एक दो फल उसके मुह पर आगिरे। वह हर बड़ा कर उठ बैठा। उसने उपर देखा। उसे किसी के हसने की आवाज सुनाई दी। एक तो मेरी नीन खराब कर दी। उपर से हस रहा है। क्यूं? चोट लगी क्या? चोटा सा तो फल था, इतने में ही खबरा गए। अब सोचो, यदि मेरे पेड़ पर तरबूस जितना फल होता, तो… मित्र, किसी को चोटा या कम समझना बुद्धी मानी की बात नहीं है। यह तो घमंडी होना है, और घमंड करना तो किसी के लिए भी उजित नहीं। अब देखो, मैंने अपनी चाया देकर तुम्हें धूप ताप से बचाया। मेरे तने ने तुम्हें सहारा दिया। मेरी पत्तियों से च्छन कर हवा शीतल हुई। तुम्हें सुख मिला और तुम सो गए। चिडियां मुझ पर बसेरा करती हैं। और मेरे छोटे-छोटे मीठे फल खाती है। मुझसे गल्टी हो गई। बर्गत दादा। मैंने इस तरह तो सोचा ही ना था। मुझे अपने बारे में कुछ और बताईए। पहली बात तो यह की प्रकृति से दोस्ती करो। हम सब एक दूसरे से कुछ न कुछ लेते हैं। मेरे फल चुडियों का भूजन है। मेरी शाखाओं उपर उनके घोंसले हैं। चुडियां सारा दिन घूम घूम कर अपने बच्चों के लिए छोटे छोटे कीडे और इल्लियां ढूनती हैं। इल्लियां मेरे पत्ते खाती हैं। चुडियां उन्हें खाकर मेरी मदद करती हैं। वे घास पत्ते खाने वाले कीडों से घास पत्तों की रक्षा करती है तुम्हारी भेडें वह घास खाती है बरगत दादा, चुप क्यों हो गए? कुछ और भी कहो ठीक है, मेरे आसपास कई पत्तियां सड रही है केचुए इन सडी पत्तियों को खाने जमीन के नीचे से निकलते है इससे मिट्टी को हवा मिलती है और पेड़ों की जड़ों को शक्ति मिलती है तुम मेरी बास समझ गए होगे इस तरह हम सब एक दूसरे पर निरभर है हम एक दूसरे के बिना जीवित नहीं रह सकते मुझे एक शमा कीजे बर्गत दादा मुझे इन सब का ग्यान न था मैं आप से कुछ और अरे, अभी तो अपनी भेड बक्रियों को देखो भागी जा रही है उधर लड़का भाग रहा था अपनी बक्रियों को पकड़ने वह सोच रहा था आज मैंने कितना कुछ सीखा हाँ, प्रकृती में सब कुछ उपियोगी है जब हम सब एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते तो बड़े होने का घमन क्यों? अरे, वाँ बर्गत दादा ने तो प्रकृती के प्रती हमें जागरू कर दिया कितनी अच्छी बात बताई कि जीवन में पेड़ पौधे, पशुपक्षी और मनुष सब ही एक दूसरे की मदद करते हैं पेड़ पौधे, पशुपक्षी हमारे लिए बहुत उपियोगी है हमारे मित्र है पेड़ में आये कुछ दो